नमस्कार दोस्तों शम्रीद क्रियेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं दो कलर में छोटे बच्छों के लिए बहुत ही खुश्कुरत डीजाइन लेकर आई हूं। दोस्तों आप इस डिजाइन को फुल स्वेटर में डालिए हाफ स्वेटर में डालिए और बच्चों के टोपी एवं मोजे में भी आप डाल सकते हैं यह बहुत प्यूरत लगेगा दोस्तों इसे हमने बीश फंदों में बनाया है और बीश फंदों डालने के बाद हमने दो राउंड उल्टा बुनाई किया है और उसके बाद तीन फंदे हमने बुने हैं और एक फंदे हमने उतारे हैं ब्लू कलर के फंदे हमने तीन फंदे हमने बुने हैं और वाइट कलर का एक फंदा हमने उतार लिया है इस तरह से हमने ये डिजाइन डाला है और आए दोस्तों देखते हैं आगे हमने इसे कैसे बनाया है और ये तीन रौंड बुनने के बाद चौथे रौंड में हमें उल्टा बुनाई करना है तो देखिए ये हमने उल्टा बुनाई कर लिया है और इसके बाद हम डिजाइन डालेंगे तो ये तीन फंदों को हम बुन लेंगे ये बीच में जो फंदा आया है ये ब्लू कलर का एक फंदा हमने उठाया हुआ फंदा बुना है तो ये फंदा बीच में होना चाहिए देखिए ये फंदा तीन फंदों के बीच में है ये ये हम प्लू कलर्ण के धागे से बुनेंगे बूर पीफनल सीधा है बीछ वाला की इस सिधा को ऊतार लेंगे इस तरह से तीन फंदों को हम बुनेंगे सीधा करके, सीधा बुनेंगे धागा पीछे सैट करके और एक फंदा हम उतार लेंगे तीन फंदे को हम बुनेंगे और एक फंदा हम उतार लेंगे यहाँ तीन फंदे हमें बुनना है देखें, दो हमने बुन लिया है यह तीन फंदे हमने बुन लिये और यह फंदे, इसकी जो सिधाई में यह धागा, यह यह जो फंदा है यह उठा हुगा फंदे, जो हमने वाइट कलर से उठाया है इसकी सिधाई में जो फंदा है यहाँ इसे हम उठा लेंगे, इसे हम बुनेंगे नहीं इसे हम इसी तरह से उतार लेंगे देखिए, यह तीन फंदे को हम भुन लेंगे और एक फंदा जो इसकी सिधाई में है, इसे हम इस तरह से उतार लेंगे बाकी तीन फंदे को हम भुन लेंगे और एक फंदा यह लास्ट वाला इसे भी हम उतार लेंगे यह तीन फंदे हो गए, यह लास्ट फंदे को हमने उतार लिया है और पीछे साइड हम आ गए, यह हमारा पहला राउंड कम्प्लीट हुआ है अब हम पीछे साइड से दूसरा राउंड भुनेंगे और उसी तरह भुनेंगे जैसे हमने सिधे में भुना है पहला फंदा हमने उतार लिया और तीन फंदे को हम भुन लेंगे ब्लो कलर के तीन फंदे हैं, इन्हें हम भुन लेंगे इस तरह से यह हमारा दोसरा राउंड चल रहा है यह देखिए कि हमने उतार लिया तिन फंदे हमने बुन लिया और वाइट कलर के फंदे को हम उतार लेंगे पहले राउंड में भी हमने उतारा था और दूसरी राउंड में भी हम वाइट कलर के फंदे को उतार लेंगे यह हमारा दुख्रा राउंड कम्प्लीट हो गया अब हम देखिए तीश्रे राउंड में आ गया सीधे साइट सीधे साइट भी हम उसी तरह बुनेंगे तीन फंदों को हम बुन लेंगे इस तरह से और वाइट कलर का उतार लेंगे और उसके बाद फिर इस तरह से हम तीश्रे राउंड में भी तीन फंदे को बुनेंगे बुलू कलर के जितने फंदे है तीन है तीन फंदों को हमने बुन लिया और वाइट को उतार लिया है ये सब इसरे राउंड में हम बुन रहे हैं देखें ये तीसरे राउंड में हमारा कमप्लीट हो गया अब हम चौथे राउंड में अ पहुच गए देखिए हम उल्टे साइड आ गए यह चौथा राउंड है चौथे राउंड में हम कि सभी फंदों को धागा पीछे करके बुनेंगे कि इस तरह से सभी फंदों को हम धागे को पीछे करके बुने जो वाइट कलर का उतारा हुआ फंदा था इसे भी हम बुन लेंगे दोस्तों यह चार राउंड की डिजाइन है और चौथे राउंड में हमें सभी फंदों को देखिए एक भी वाइट कलर का फंदा नहीं है सभी फंदों को हम धागा पीछे करके बुन लेंगे हम देखिए इस तरह से हमारा यह चौथा राउंड कम्प्लीट हो गया और यह एक डिजाइन कम्प्लीट हो गई देखिए यहां उल्टा उल्टा आ गया है सामने साइड से यह उल्टा धारी बन गया है और इसके उपर हम आपको एक बार और बता देए इसके उपर आप वाइट कलर से उसी तरह से बुन सकते हैं जैसा कि हमने बुना है देखिए उपर हम यह यह जो फंदा है उठाया हुए फंदा है यह उतारा हुए यह हम बीच में रखते हैं देखिए यह बीच वाला जो फंदा है इस पर यह है तो इस बार हम इस तरह से बुनेंगे है एक और दो यह पहले पहले फंदे को हम बुन लेंगे और यह एक यह यहाँ तीन फंदे हमने पिछले रॉंड में यह देखिए हमने तीन फंदे बुन थे यहां तीन फंदे बुनने के बाद एक फंदा हमने उठा लिया था उतार लिया था वाइट कलर के फंदे को हमने इसी तरह से उतार लिया था उसे बुना नहीं था तो इस बार हम एक फंदे हमने बुने वाइट कलर से हमें इक बार वाइट कलर से बुनना है देखे इस तरह से हमने बुन लिया और ये ब्लू कलर का एक फंदा हमने उतार लिया कि यहां तीन फंदे थे तो बीच का फंदा हमने उतार लिया और देखे यह फंदा भी बीच में आ गया है जिस पर वाइट कलर का फंदा चला हुआ है तो देखे इस तरह से हमने बुनाई किया है यह हमने धाग बदल दिया वाइट कलर से हम बुन रहे हैं और देखे यह बीच का फंदा है इसे हम उतार लेंगे इसकी सिधाई में यह जो फंदा उत्र हुआ है इसी फंदे की सिधाई वाला यह फंदा है इसे हम उतार लेंगे इ पहले का उत्रा हुए पंदा ये बीच में आ गया और जो तीन फंदे का बीच का फंदा था वह उतर गया है बहुत कोफ कर डिजाइन बनता जाएगा इसमें तीन फंदे बुनने के बाद इक फंदे उतार लेना है और ये कुल चार राउंड का डिजाइन है इस तरह हमें लाश्ट में दो फंदे आएंगे एक बार लाश्ट में एक फंदा आएगा और दूसरी बार जब डिजाइन डालेंगे तो दो फंदा आएगा और इधर तीन फंदा आएगा और जब दूसरी बार बुनेंगे तो ये एक फंदा वाइट और एक ब्लू हो जाएगा यहां का एक फंदा उठ जाएगा इस तरह से आप ये डिजाइन डालेंगे बहुत खुब क्यूरा डिजाइन लगेगी दोस्तों यदि हमारी ये सब्सक्राइब करना ना भूले आज बस इतना ही दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई और खुब क्यूरा डिजाइन के साथ इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाज